हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel hotels and reviews के अंदर। दोस्तों, आज हम जिस travel डेस्टिनेशन की रिव्यू करने जा रहे हैं, ये एक India का हिडन जेम है और काफ़ी समय तक ये ट्रैवल्स travellers के द्वारा अछूता रहा है। तो आज हम जिक्र करने जा रहे हैं Jawai dam Pali Rajasthan का। दोस्तों, वैसे तो Jawai dam Pali Pali में अपने डैम की वजह से मशहूर है, पर Jawai गांव जयपुर के लिटरेचर फेस्टिवल में चर्चाओं में रह चुका है। यहाँ के पैंथर पर लिखी एक किताब का विमोचन एक्स मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने किया था और वन्य जीवों प्रेमियों के लिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये दुनिया की एकमात्र ऐसी जगह होगी जहाँ पर पैंथर और लॉयन एक साथ रहते हैं। यह गांव पहाड़ियों से घिरा हुआ है और पुरानी लगभग 850 साल पुरानी अरावली की पहाड़ियों से घिरा होने के कारण इन्हीं में ही पैंथर रहते हैं और यहाँ पर आपको चार पांच पैंथर पैंथर के झुंड आसानी से अखलेटियाँ करते हुए मिल जाएंगे। और आमतौर पर ये मान्यता है कि पैंथर झुंड में मिलते नहीं हैं, पर यहाँ पर आपको पैंथर झुंड में देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि Jawai bandh में आप क्या-क्या देख सकते हैं और क्या-क्या यहाँ पर आप घूम सकते हैं, कैसे यहाँ पर पहुँचें और सबसे best वे क्या है और क्या-क्या travel destinations हैं जो अपनी आप यात्रा में शामिल करना चाहेंगे। तो चलिए जानते हैं इस Jawai dam के बारे में। और अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो Jawai dam के बारे में जानने के लिए अगर आप अगर इतिहास के पन्नों में जाएंगे तो Jawai dam अपने इतिहास डैम के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। Jawai bandh Rajasthan में लूनी नदी की एक सहायक नदी Jawai नदी पर बना हुआ बांध है जो लगभग सत्तर साल पुराना है। आपको बता दें, Jawai bandh Rajasthan के सबसे बड़े बांधों में से एक है। यह डैम अपने आसपास के शहरों के लिए एक जीवन रक्षक, वन रक्षक के रूप में काम करता है। यह एक असाधारण और बड़ा डैम है। यह आने वाले पर्यटकों को अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है और इस डैम पर काफ़ी ज़्यादा पर्यटक प्रवासी पक्षी भी देखे जा सकते हैं जो सर्दियों के दौरान दुनिया के बर्फीले हिस्सों से यहाँ पर उड़ के आते हैं और यहाँ पर काफ़ी लंबे टाइम तक यहाँ पर रहते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर भालू, हाइना और अन्य वन्यजीवों को भी देख सकते हैं जो यहाँ पर आके अपनी प्यास बुझाते हैं। यदि आप Jawai bandh के इतिहास या फिर इसके आसपास के पर्यटक स्थलों के बारे में जानकारी चाहते हैं तो हमारे इस ब्लॉग को पूरा देखें।
तो अगर इतिहास की बात की जाए तो Jawai dam Rajasthan के pali ज़िले के सुमेरपुर शहर के पास बना हुआ है और इस बांध का निर्माण Jodhpur के Jodhpur के महाराजा उमेर सिंह द्वारा कराया गया था। Jawai bandh को बनाने का कार्य 12 मई 1946 को शुरू हुआ था और लगभग उन्नीस सौ सत्तावन में बनके ये बांध तैयार हुआ था। Jawai bandh के निर्माण में कुल दो करोड़ सात लाख रुपए खर्च हुए थे और ये बांध लगभग 500 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। Jawai bandh पश्चिमी Rajasthan का सबसे बड़ा बांध है और इसकी क्षमता सात हज़ार आठ सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच मिलियन क्यूबिक फीट है। आपको बता दें कि सेई बांध और कालीबोर बांध इसके फीडर बांध हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके आसपास के घूमने लायक जो travel destinations हैं उसकी। तो pali Rajasthan का एक क्षेत्र है और यहाँ पर घूमने लायक बहुत कुछ है। अगर आप pali Rajasthan में घूमने की योजना बना रहे हैं और इसके आसपास के पर्यटक स्थलों की सैर करना चाहते हैं तो हम आपको आज बताएंगे कि यहाँ पर आप क्या-क्या घूम सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप leopard wildlife sanctuary घूम सकते हैं और इसके बारे में मैं आपको बता दूं, यहाँ पर लगभग 20 के आसपास गांव रहते हैं और इनके बीच में लगभग 50 से ज़्यादा आप leopard देख सकते हैं। और ऐसी मान्यता है कि अभी तक leopard ने यहाँ पर किसी के इंसान के ऊपर हमला नहीं किया है। इसका रीज़न यही है कि यहाँ पर लियोपार्ड्स को खाना मिलता रहता है, जिसकी वजह से वो हिंसक नहीं होते हैं और वो आसपास के लोगों पर अटैक नहीं करते हैं। तो leopard safari के लिए बेहतर जगहों में से एक है। यहाँ पर सचिन तेंदुलकर से लेके बहुत बड़ी सेलिब्रिटीज़, कई बड़ी सेलिब्रिटीज़ भी यहाँ पर आके अपने एड शूट कर चुके हैं। और यहाँ साल हर साल साल भर दस साल आप टूरिस्टों की संख्या पर इजाफा देख सकते हैं। यहाँ के पैंथर इंसानों के साथ घुल मिल गए हैं। कई बार यहाँ पर पैंथरों का आमना सामना भी हो चुका है। और यहाँ के रहने वाले लोग बताते हैं कि यहाँ पर शाम को पहाड़ियों पर बैठ आपको आसानी से पैंथर बैठे हुए देखे जा सकते हैं। और कई बार लोगों का आमना सामना भी होता है तो लोग पैंथर को ज़ोर से आवाज़ लगाकर या डांट कर भगा भी देते हैं। ऐसा नहीं है कि Rajasthan में कहीं और leopard नहीं है। Udaipur, कुंभलगढ़ और बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जहाँ पर आपको पैंथर देखने को मिलेंगे, पर वहाँ पर पैंथर आमतौर पर इंसानों पर हमला कर देते हैं। और हाल ही में Udaipur के अंदर एक आदमखोर पैंथर पकड़ा गया था जो चार इंसानों को मार चुका था। पर यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर यहाँ पर ये पूरे Rajasthan का एकमात्र ऐसा एरिया है जहाँ पर एक भी leopard ने इंसान पर हमला नहीं किया है।
तो अगर travel destinations की बात की जाए तो leopard safari का आप मज़ा ले सकते हैं। साथ ही के साथ आप यहाँ पर jawai bandh का मज़ा भी ले सकते हैं। Jawai bandh अपने आप में एक आकर्षण केंद्र है। यहाँ का शांत वातावरण और बहता हुआ पानी आपको शांति प्रदान करेगा और यहाँ पर आपको घंटों तक बैठने पर मजबूर करेगा। साथ ही के साथ सुबह शाम आप, शाम के टाइम आप सूरज डूबते हुए सूरज के साथ आप यहाँ पर चाय का आनंद ज़रूर लेना चाहेंगे। तो आप यहाँ पर आएँ, सुकून के पल बिताएँ। यहाँ के आसपास का क्षेत्र अरावली की पहाड़ियों का मनोमर, मनोरम दृश्य आपका दिल खुश कर देगा। साथ ही के साथ मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर दूर दूर तक आपको खुला मैदान देखने को मिलेगा। तो अगर आप ऐसे वातावरण में आपको अच्छा लगता है तो आप ज़रूर यहाँ पर आएँ। Wildlife safari देखने के साथ साथ आपको कई बार आपका, आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे जिनके पास से तेंदुआ गुजर गया, आपको ग्रुप्स मिलेंगे तेंदुए के बैठे हुए, तो उनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको गाइड मिलेगा जो आपको बताएगा कि आपको किस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करना है। इसके अलावा एक मान्यता है यहाँ की कि Jawai गांव में अगर कोई भी दामाद आता है तो वो यहाँ पर बस जाता है। ऐसी पुरानी मान्यता पुराने लोगों ने इसलिए रखी थी ताकि गांव में सुरक्षा का भाव बना रहे और जैसे कोई भी आक्रमणी, आक्रमणकारी या बाहर की ताकतें जब गांव में हमला करें तो गांव में एकता बनी रहे और संख्या बल बना रहे। तो इसलिए ऐसी मान्यताएं रखी गई हैं, पर समय के साथ मान्यताएं मॉडिफाई हो जाती हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर लखेटिया गांव भी देख सकते हैं, लखेटिया गार्डन भी देख सकते हैं। लखेटिया गार्डन है, यहाँ पर एक बहुत अच्छा गार्डन है और प्रमुख पर्यटक स्थलों में से एक है। आपको बता दें कि गार्डन लखोटिया तालाब से घिरा हुआ है और इसी की वजह से इसका नाम लखोटिया गार्डन पड़ा है। ये एक विशाल बगीचा है जिसमें आपको बैठने के लिए बहुत सारी साफ सुथरी हरी भरी जगहें देखने को मिलेंगी और दिन के समय में काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर आते हैं। और आपको बता दें ये एक आकर्षण केंद्र है और इसके केंद्र में एक शिव मंदिर है और ये लोगों को बहुत आकर्षित करता है क्योंकि ये भगवान नीलकंठ के रूप को ये समर्पित है और ये एकमात्र pali में ऐसी जगह है जहाँ पर आप ज़रूर आना चाहेंगे और अपनी यात्रा में शामिल करना चाहेंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पर परशुराम महादेव मंदिर मिले, देखने को मिलेगा। परशुराम महादेव मंदिर pali के एक प्रमुख मंदिरों में से एक है जो भगवान विष्णु के छठे अवतार भगवान परशुराम को समर्पित है। आपको बता दें pali मंदिर के आसपास अरावली पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में ये मंदिर आपको मिलेगा और ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर आक्रामक कुल्हाड़ी चलाने वाले परशुराम ने ध्यान किया था और आप इस मंदिर की यात्रा करना चाहेंगे पर ये आपको जानकारी दे दें, ये मंदिर एक दूरस्थ स्थान पर है और यहाँ पहुँचने के लिए काफ़ी पैदल चलना पड़ता है। अगर आप ट्रैकिंग का शौक़ रखते हैं और ट्रैकिंग प्रेमी हैं तो आपको यहाँ पर जाना बहुत ही अच्छा लगेगा। आपको पैदल यात्रा के दौरान यहाँ पर बहुत सारे पानी के भरे हुए कुंड देखने को मिलेंगे। साथ ही के साथ पहाड़ों पर फैली वनस्पति आपको आकर्षित करेगी, आपका मंत्र मोह लेगी। इसके अलावा आप यहाँ पर बांगुर सहरा म्यूज़ियम में भी जा सकते हैं। बांगुर संग्रहालय एक छोटा संग्रहालय, साफ सुथरा संग्रहालय है, जहाँ पर आप तांबे के सिक्के, पेंटिंग, आर्म रेस्ट और जनजातीय हस्तशिल्प के अद्भुत कलेक्शन को देख सकते हैं। आपको बता दें, इस संग्रहालय में कई ऐसे उपकरण हैं जो पूरा पाषाण काल से यहाँ पर हैं और बांगुर संग्रहालय में चित्रकला और हथियारों का बहुत ही अच्छा कलेक्शन है। Rajasthan की संस्कृति का यहाँ पर आपको जीता जागता नमूना देखने को मिलेगा। तुगलक और खिलजी के शासकों द्वारा चलाए गए सिक्के और पारंपरिक कला शिल्प के बर्तन भी आप यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ की जनजातियों के लोकल गहने भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस संग्रहालय में आप ज़रूर घूमें। यहाँ पर आप घूम के आप Rajasthan के लोकल कल्चर और लोकल जानकारी के बारे में आपको पता लगेगा और आपको यहाँ के राज्य, Rajasthan के राज्य के बारे में काफ़ी रोचक जानकारियाँ भी मिलेंगी। अगला जो travel डेस्टिनेशन है वह है om banna mandir. om banna mandir एक सच में अद्भुत मंदिर है और इसकी काफ़ी ज़्यादा मान्यता है। जो ये एक ऐसा मात्र मंदिर है जो बाकी मंदिरों से बिल्कुल अलग है। pali के इस मंदिर के अंदर आपको आपको बता दें कि कोई भी यहाँ पर आपको मूर्ति देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको कांच में एक बुलेट बाइक देखने को मिलेगी और साथ ही में आपको एक व्यक्ति की फ़ोटो भी देखने को मिलेगी और ये फ़ोटो खुद ओम बन्ना जी की है और ऐसा कहा जाता है कि pali हाईवे पर ओम बन्ना आत, उनकी आत्मा है, वो दुर्घटनाओं से लोगों की रक्षा करती है, इसीलिए लोग उनकी पूजा करते हैं और फूलों की माला भी चढ़ाते हैं। तो अगर आप pali की यात्रा करने जा रहे हैं तो एक बार om banna mandir भी आप ज़रूर जाएं। अब बात आती है कि Rajasthan में आप कैसे पहुँचें और कौन सा समय जाने के लिए अच्छा है। तो अगर आप Jawai bandh Rajasthan घूमने जाना चाहते हैं तो आपको बता दें कि अक्टूबर से लेके आप मार्च के बीच में कभी भी यहाँ पर घूमने जा सकते हैं। इस दौरान यहाँ पर सुखद होने के साथ साथ आरामदेह रहता है और आप अपनी यात्रा का पूरा मज़ा भी ले सकते हैं। यानी कि ठंड के मौसम, सर्दियों के मौसम में pali की यात्रा करने का एक बेहतरीन समय है, क्योंकि इस मौसम के दौरान बांध के आसपास आपको कई ज़्यादा प्रवासी पक्षी देखने को मिल जाएंगे और मौसम के अलावा पर्यटन स्थलों की आप आसानी से अच्छी तरह से सैर सपाटा कर सकते हैं।
अगर खाने की बात की जाए तो pali ज़िले में खाने के लिए यहाँ पर स्थानीय भोजन आपको देख खाने को मिलेंगे और इसको आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते हैं। यहाँ का स्ट्रीट फूड बहुत ही मशहूर है। Jodhpur में आपको लिप स्मैकिंग स्ट्रीट फूड और क्लासिकल डाइनिंग रेस्टोरेंट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। Jodhpur में खाने के लिए पारंपरिक शैली की Rajasthan की प्लेट, साथ ही के साथ दाल बाटी चूरमा, कढ़ी चावल और राजस्थानी कढ़ी, आटे का हलवा, लपसी, बादाम हलवा, बाजरे का सोगरा, काबुली, चंदेलिया की सब्जी, काचरा बीज और काचरा मिर्च आपको यहाँ पर बहुत लजीज खाने को मिलेगी। इसके अलावा आप अगर नॉनवेज का शौक़ भी रखते हैं तो उसके भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर हैं और स्वाद इनका ऐसा होगा कि कभी आप भूलेंगे नहीं। अब बात आती है कि यहाँ पर पहुँचे कैसे। तो अगर आप बता दें कि आप किस वे में आना चाहते हैं, जैसे कि आप हवाई यात्रा, सड़क मात्रा, सड़क और रेल, हवाई, सड़क और रेल और रेल यात्रा, तीनों के दौरान आप यहाँ पर आ, तीनों तरह से आप यहाँ पे आ सकते हैं। अगर बात की जाए रेल के द्वारा, तो रेल के द्वारा आप यहाँ पर आसानी से पहुँच सकते हैं और यहाँ का नियर बाय जो रेलवे स्टेशन है वो है Marwar railway station Pali. Pali Marwar railway station यहाँ के एक सेंटर शहर के सेंटर में बसा हुआ है। वहाँ से आप टैक्सी या कैब की मदद से Jawai bandh तक आसानी से पहुँच सकते हैं। तो अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो ट्रेन से आपको pali मारवाड़ रेलवे स्टेशन उतरना होगा। वहाँ से आप टैक्सी कैब करेंगे तो आप Jawai bandh आसानी से पहुँच सकते हैं। अब बात आती है कि सड़क मार्ग द्वारा कैसे पहुँचें। Pali बस स्टैंड शहर के केंद्र से लगभग 3.7 किलोमीटर की दूरी पर है और Jodhpur से सिर्फ 70 किलोमीटर की दूरी पर है। तो pali आप एन एच सिक्सटी टू के माध्यम एन एच सिक्सटी टू के द्वारा आप Jodhpur शहर से कैब या फिर टैक्सी कर सकते हैं। आपको बता दें Jawai bandh का कोई अपना बस स्टेशन नहीं है, तो इसके लिए आपको सिरोही बस स्टैंड पहुंचना होगा और pali से सिरोही की दूरी लगभग 115 किलोमीटर की है। तो आपको pali आना होगा, pali से सिरोही आना होगा और उसके लिए आप बस या टैक्सी आसानी से पहुंच सकते हैं। अब बात आती है हवाई मार्ग की। तो हवाई मार्ग में आप आपको नियर बाय जो आपको एयरपोर्ट पड़ेगा वो होगा Jodhpur का, जो यहाँ से pali से लगभग बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर है। हवाई अड्डे पर उतरने के बाद आपको बस या टैक्सी की मदद से pali पहुंचना होगा और pali पहुंचने के बाद आप बस या टैक्सी की मदद से Jawai bandh पहुंच सकते हैं। तो आप बताएं आपको ये मेरा आपका आज का वीडियो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे जुड़े रहें। Thank you.